नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं Big News Banka की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। banka जिले के Chandan katoriya मुख्य सड़क मार्ग के Chandan नदी पुल के समीप सुबह सात बजे कामदेव यादव ढाबा के सामने बच्चे का मुंडन कराने देवघर जा रही एक पिकअप वाहन के बिजली के पोल से टकरा जाने से उसमें सवार डेढ़ दर्जन यात्री घायल हो गए। मौके पर पहुंची Chandan पुलिस ने सभी घायलों को इलाज हेतु सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Chandan पहुंचाया, जहां गंभीर रूप से जख्मी पांच यात्रियों को प्राथमिक इलाज के बाद देवघर रेफर कर दिया गया। सभी घायल यात्री पूर्णिया जिला के झुन्नी कला पंचायत के गढ़िया बलवा गांव का निवासी बताए जा रहे हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार संजय महालदा अपनी पत्नी रीना देवी व गांव के लगभग दो दर्जन लोगों के साथ अपने तीन बच्चे मंजीत सात वर्ष, सुहाना पाँच वर्ष, कृष्णा कुमार तीन वर्ष का मुंडन कराने सुल्तानगंज में गंगा स्नान कर देवघर झारखंड बाबा धाम मंदिर जा रहे थे। इसी बीच katoriya Chandan मुख्य सड़क स्थित Chandan पुल के समीप कामदेव ढाबा के करीब पिकअप वाहन चालक अपना संतुलन खो बैठा और सड़क किनारे बिजली पोल में जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोर थी कि वाहन में बैठे सवारी सभी यात्री इर्द गिर्द फेंका कर दुर्घटनाग्रस्त हो गए, जिससे डेढ़ दर्जन के करीब यात्री घायल हो गया। घायलों में राधा देवी, रंजू देवी, शिवनारायण पाठक, रानी देवी, रूपा देवी, बिरछी देवी, पृथ्वी महालदा, नरेश महालदा, मौसम कुमार चौदह वर्ष वगैरह के साथ डेढ़ दर्जन लोग जख्मी हो गए। घटना की सूचना मिलते ही Chandan थाना के सनी जितेंद्र कुमार तिवारी घटनास्थल पर पहुंचे और सभी घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Chandan पहुंचाया, जहां इलाज कर रहे प्रभारी चिकित्सक ए के सिन्हा ने बताया कि सभी घायलों को इलाज कर दी गई है, जिसमें राधा देवी, शिवनारायण पाठक, अनीता देवी, प्रकाश मल्ला, नरेश मालदा, बिरछी देवी को बेहतर इलाज हेतु देवघर रेफर कर दिया गया है। घायल करण कुमार ने बताया कि हम सभी एक ही परिवार के सदस्य हैं, जो सभी परिजन मुंडन कराने बाबा धाम देवघर जा रहे थे। जाने के क्रम में पिकअप वाहन दुर्घटनाग्रस्त होकर पलट गई।
के निकले और रास्ता में आए, यहाँ पे आके बस पोल में ठोका, एक्सीडेंट हो गया।
हम्म। सारे परिवार?
हाँ।
तो सब में सब पूरा तुम्हारा फैमिली सब है?
नया फैमिली नया चाचा है, चचेरी चचेरा चचा सब है।
और कितने बजे चला था सुल्तानगंज से? और क्या करने?
वहाँ से पाँच वही मुंडन था, मुंडन के लिए निकले थे।
निकले नहीं कित निकला था देवघर जाने के लिए।
पाँच बजे वहाँ से निकले थे। जी हाँ।
तुम्हारा नाम?
करण कुमार।
लगातार बढ़ती महंगाई और केंद्र राज्य सरकार की नीतियों के विरुद्ध आज दूसरे दिन भी राजद का प्रदर्शन जारी रहा। आज के प्रदर्शन की कमान राजद के वरिष्ठ नेता और banka के पूर्व सांसद जयप्रकाश नारायण यादव के हाथ में थी। पेट्रोल और डीजल सहित अन्य वस्तुओं की कीमत में बढ़ोतरी के खिलाफ जयप्रकाश नारायण यादव जहां बैलगाड़ी से पूरे शहर का भ्रमण किया, तो Belhar के पूर्व विधायक रामदेव यादव ठेला पर बाइक रखकर उस पर बैठकर शहर का भ्रमण किया।
पूरे शहर का भ्रमण करने के बाद नेताओं का हुजूम जथानीय गांधी चौक पर सरकार विरोधी नारे लगाते हुए प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का पुतला भी फूंका। इस दौरान प्रेस से बात करते हुए पूर्व सांसद ने बताया कि राज्य और केंद्र की सरकारें अपने वादे में सीधे सीधे भोली भाली जनता को परेशान कर रही है। महंगाई की मार से समाज का हर तबका परेशान है। उन्होंने कहा कि सरकार हर मोर्चे पर फैल है, जो लोगों की हिफाजत करने में पूरी तरह से फैल साबित हो रही है।
तेरा वादा, तेरे वादे पर मारा गया मतदाता सीधा साधा। आज जो है बिहार की सरकार में कानून व्यवस्था नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, पूरा लीकेज गवर्नमेंट है, पंक्चर गवर्नमेंट है। डबल इंजन की सरकार निकम्मी है। जो सरकार निकम्मी है वह सरकार निकम्मी है। जो महंगाई को न रोके वह सरकार निकम्मी है। जो बेरोजगारी को न रोके वह सरकार निकम्मी है।
amarpur थाना क्षेत्र के चौकर गांव स्थित Chandan नदी के मटियानी घाट पर स्नान करने के दौरान डूबने से एक 10 वर्षीय बालक की मौत हो गई। मृतक सिमरपुर गांव निवासी बिजल शर्मा का 12 वर्षीय पुत्र कार्तिक कुमार बताया गया। मौके पर मृतक के पिता बिजल शर्मा ने बताया कि हम नदी की ओर चले गए थे, जहां गहरे पानी में जाने से पुत्र नदी में डूब गया। पुत्र के साथ गए हुए बच्चों ने गांव आकर घटना की जानकारी दिया। जानकारी मिलते ही पुत्र को नदी से बाहर निकाला, लेकिन तब तक पुत्र की मौत हो गई थी। घटना के बाद पूरे गांव में मातमी सन्नाटा पसर गया है। मृतक के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल देखा गया। मौके पर ग्रामीणों ने बताया कि मृतक तीन भाइयों में से सबसे छोटा था। मृतक कठैल गांव स्थित मध्य विद्यालय में नवम वर्ग का छात्र था। शुरू से ही पढ़ाई में तेज था, लेकिन ईश्वर की मर्जी के आगे किसी की नहीं चलती है। फिलहाल घटना की जानकारी amarpur थाने में दे दिया गया है।
घटना हुआ नदी में से भैंस एक ठो था उसी को देखने के लिए गया था नदी में।
अच्छा।
और वहाँ बच्चा बुतरू बहुत था। ऐसे पानी में कोई खबर दिया हमको बच्चा तब गए तो देखते हैं एकदम करीब करीब खत्मे का हिसाब किताब हो गया था।
banka जिले के amarpur प्रखंड के फतेहपुर पंचायत अंतर्गत सिमरपुर गांव के ग्रामीण वर्षों से नारकीय जीवन जीने को मजबूर हो रहे हैं। सिमरपुर गांव के वार्ड नंबर 11 में विगत दो माह से कीचड़ युक्त व बदबूदार पानी में ग्रामीण चलने को मजबूर हो गए हैं। मामले को लेकर ग्रामीण मंटू शर्मा, बिजल तांती, बलराम शर्मा, नारो तांती, सुधो तांती, बुधो तांती, सुनील तांती, सुनीता देवी, शीला देवी, निशा देवी, साधो देवी आदि ने बताया कि पंचायत स्तर से लेकर प्रखंड कार्यालय के अधिकारियों को कई बार स्थिति से अवगत कराते हुए समस्याओं का निदान करने की गुहार लगाई है, लेकिन हर बार हम ग्रामीणों को आश्वासन के सिवा कुछ नहीं मिलता है। नतीजतन हम ग्रामीण वार्ड में जमा बदबूदार पानी के कारण गंभीर से गंभीर बीमारियों का शिकार होकर अपने हालत पर आंसू बहाने को मजबूर हो रहे हैं। वार्ड में पानी निकासी की समस्या रहने के कारण विगत दो माह से पूरे वार्ड में पानी जमा हो गया है।
पंचायत चुनाव के पाँच वर्ष बीत जाने के बावजूद आज तक सिमरपुर गांव में पंचायत प्रतिनिधियों के द्वारा एक भी विकास कार्य नहीं किया गया है। पंचायत चुनाव की बिगुल बज चुकी है, लेकिन इस बार हम ग्रामीणों ने वोट बहिष्कार करने का निर्णय लिया है। ग्रामीणों ने बताया कि अगर जल्द ही हम ग्रामीणों की समस्याओं का निदान नहीं किया जाएगा तो आने वाले पंचायत चुनाव में सर्वसम्मति से वोट बहिष्कार करेंगे। banka के मखदूमा स्थित यदुनेश्वर नाथ महादेव मंदिर में सोमवार को धार्मिक अनुष्ठान का आयोजन किया गया, जिसमें कलश शोभा यात्रा, रुद्राभिषेक तथा श्री राम कथा का आयोजन किया गया। कलश शोभा यात्रा पंडित श्री गौतम जी शरण महाराज के नेतृत्व में निकाली गई, जो पूरे गांव का परिभ्रमण कर मंदिर पहुंची। शोभा यात्रा में सैकड़ों महिलाएं तथा बच्चियां अपने अपने सर पर कलश लेकर महादेव के गीत गाते हुए चल रही थी। कलश शोभा यात्रा संपन्न होने के बाद यदुनेश्वर नाथ महादेव मंदिर में पंडितों द्वारा वैदिक मंत्रोच्चारण व पूरे विधि विधान के साथ रुद्राभिषेक का आयोजन किया गया तथा प्रसाद का वितरण सभी श्रद्धालुओं के बीच किया गया। शाम में श्री राम कथा का वाचन पंडित श्री गौतम जी शरण महाराज के द्वारा किया गया, जिसमें यजमान बने श्री फंटूस मंडल तथा उनकी पत्नी श्रीमती सुनीता कुमारी ने मुख्य रूप से भूमिका निभाई। पंडित श्री गौतम जी शरण महाराज ने बताया कि कोरोना महामारी को देखते हुए मैंने यह संकल्प लिया है कि 108 महादेव मंदिरों में स्थानीय लोगों की मदद से धार्मिक अनुष्ठान का आयोजन करना है, जिससे हमारे गांव, समाज तथा देश के लोगों को इस महामारी से जल्द छुटकारा मिल सके। धार्मिक अनुष्ठान के सफल आयोजन में वासुदेव मंडल, विनय मंडल, कृष्ण कुमार, राजा लाल शाह, राहुल कुमार, सुनील कुमार, राकेश कुमार, पीयूष कुमार, सूरज कुमार समेत गांव के कई लोगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सोमवार को प्रखंड सभागार में आयोजित एक समारोह में नव प्रतिनियुक्त प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी नरेश कुमार को बुके देकर सम्मानित किया गया, जबकि बीडीओ विकास कुमार, प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी बाल कुमार सिंह, पीओ संजीव कुमार एवं पीटीए Chandan कुमार शर्मा को भावभीनी विदाई दी गई। इसके पूर्व कैथा के मुखिया संघ के अध्यक्ष Chandan कुमार की अध्यक्षता में आयोजित समारोह की अध्यक्षता कर रहे प्रमुख गौतम प्रकाश, मुखिया अजय यादव, निभा कुमारी, विनय कुमार सिंह, योगेंद्र मुर्मू, संतोष कुमार, मुखिया प्रतिनिधि पंकज यादव, अमित कुमार, समाजसेवी रंजीत शाह, संजीव कुमार मंडल, पंचायत समिति सदस्य राजेश कुमार सिंह, कौशल किशोर सिंह, उषा देवी, सीमा देवी, प्रणव कुमार, अनुप्रिया, राजेश कुमार सिंह घुटियारा, प्रतिनिधि पंकज यादव, समाजसेवी Ranjeet Shah, Vinay Kumar Singh, fair price dealers association के अध्यक्ष कमलाकांत यादव, समाजसेवी रंजीत शाह, विनय सिंह एवं दर्जनों अन्य प्रतिनिधियों ने पुष्पमाला बुके प्रदान कर सम्मानित किया। जबकि कैथा साधपुर एवं उत्तरी कोझी के मुखिया प्रमुख समेत अन्य वार्ड सदस्यों एवं डीलर संघ के सदस्यों ने अंगवस्त्र ओढ़ाकर सम्मानित किया। प्रतिनिधियों से कल्पनीय एवं ऐतिहासिक सम्मान पाकर वीडियो बीपीआरओ एवं पीओ अभिभूत हो गए।
निवर्तमान पीओ संजीव कुमार ने प्रखंड वासियों के प्रति आभार जताया। हर्षोल्लास के साथ आतिशबाजी एवं घोड़े पर बैठाकर सम्मानपूर्वक विदाई किया गया। banka जिले के Belhar थाना क्षेत्र के घुटिया गांव के निवासी व प्रवासी मजदूर नकुल सिंह पिता रामजी सिंह इकतीस वर्षीय का हैदराबाद में मौत हो गई। मृतक के बड़े भाई भीम सिंह ने बताया कि हैदराबाद में Yashaswini drug chemical limited factory में मजदूरी करता था। उनकी अचानक तबीयत खराब होने के कारण कंपनी से रूम आया और हाथ मुंह धोने के बाद अपने साथियों से माथा दर्द कराने की बात कही। तत्पश्चात वह आराम करने लगा। तभी उनके सभी साथी प्रमोद सिंह एवं साथियों ने उसे खाना खाने के लिए उठाया, लेकिन देखा गया कि उनकी मृत्यु हो चुकी थी। उनकी सूचना तुरंत कंपनी को दिया गया। कंपनी के मालिक मौके पर पहुंचकर शव को पोस्टमार्टम कराने की बात कही। पोस्टमार्टम के बाद उनकी शव को गांव लाया गया। वह अपने तीन भाइयों में सबसे छोटा था। उनकी मौत से पत्नी एवं तीन बच्चे तथा माता-पिता का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। पत्नी की स्थिति काफ़ी नाजुक हो गई है। उनकी इलाज ग्रामीण चिकित्सा द्वारा कराई जा रही है। यह देखकर गांव में अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। परिजनों में एक प्रकार का खौफ पैदा हो गया है। तो अब तक के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।